अब लुक यार मैम यह होती है कि जब भी परिवार में खुशी होती है जिसे आज जोगेज भाई का जो छोटा है अनुग्रह अनुग्रह परवेश भी है और अनुग्रह भी है तो एक डबल बुबारकबाद है जोगेज भाई के लिए सु मैं तहे दिल से अपनी तरफ से अपनी वाइफ की तरफ से मैं यह कहना चाहूंगा May God bless the new one who is just three years old तीन साल का बच्चा होता है उसको आगे आने वारे टाइम के दरी पता लगेगा कि जिंदगी में किस तरह से काम करना है बट I surely believe that under the able guidance of his father that is जोगेज भाई ओच्छा ही सीखेगा अच्छा ही करेगा my love all the best of love to that boy and all the best to जोगेज भाई और ग्रह परवेश also और ग्राइपरवेश आल्सू अर ग्राइड के वारे मैं कहते हैं कि कब से आपका तालुग आगए पुराना है कि जतना मेरा तालुइज इस शेहर बंबाई से है बंबाई में आए में नदो बहुत साल हो गए बट जोगेज भाई के साथ कम से कम नहीं तो में पंदरा से बीस साल का खुराना संबंध है पुराने तालुख है जोगेज भाई में किया है सबसे बड़ी बात यह है कि Bright Advertising को जिस में काम पे वो लेकर गए है इसे you can say like a one-man army he has always worked and he has worked very very hard एक ground reality को कभी नि भूरे हैं जैसे का मैं भी कभी नि भूलता हूं और कहां से शुरू हो के कहां पहुंचे हैं it is hard work and of course God's grace also so Bright has definitely achieved a certain distinction in today's competitive world so I wish all the best to Yogelbhai and the Bright Advertising thank you thank you very much how do we celebrate that between the asher you But left good I at देखे, जहां तक तालुक भगवान शिव का है, मैं यह तो नहीं कहूंगा, भगवान शिव तो पूरो संसार के हैं, लेकिन, आज कुर नहीं हो लेगा कहने चाहेंगे, के काटिक हो गया? मैं यह कहूंगी के योगेश भाय के साथ मेरा फैमली रिलेशन्शिप है, मेरे डाड और योगेश जी ने साथ में बहुत काम किया है, बिकस मैं फादर इस अंटो आउट्डोर अड़िटाइजिंग, आज हमारी जान पैचान हुई, और बहुत गर्व मैसूस होता है के हमारी कम्यूनिटी के, क्योंकि मैं खुद भी, I belong to a Gujarati family, I am a Gujarati, so जब मेरे कम्यूनिटी के कोई इनसान बहुत अच्छा करते है, life में बहुत अच्छा लगता है, so I am here to give him my best wishes. आज के जब में किसी को फोलो नहीं करना चाहूंगी, मेरे पास जब ही कोई अच्छी opportunity आएगी, I will take it up, फरक नहीं पड़ता के वो TV में है, Bollywood में है, या फिर कोई regional movie है, या फिर कोई regional serial है, मुझे फरक नहीं पड़ता है, मैं सिफ अच्छा काम करना चाहती हूँ, because मुझ और मैंने तीन्चार शो वहां पर किये, so you never know, आपको कहा से opportunity मिले, so मैं जाधा अपना life plan नहीं करती हूँ, I think it's too soon to talk about it, say time पर I'll talk about it, actually ये ऐसी जगह है कि, you know, आप नेक्स दिन सुबे को उठो गया, आपको अचानक एक surprise मिलेगा, कि ये क्या हो गया, ये तो expected नहीं था, so I think हम इस इंडस्ट्री में काम करते, it's full of not only the controversies, but also full of surprises and news, so you should get a news soon. I would love to do web series, but unfortunately, जो मेरा पहला शो है, साथिया, जहापे मैं गोपी बनी थी, वो क्यारेक्टर, वो किर्दार इतना जादा popular हो गया, कि producers को मुझे उस थरह देखना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि जब भी मैं किसी को मिलकी हूँ, वो लोग बोलते है, तुम तो गोप सकती हो, तुम कैसे web series कर सकती हो, बट लोग भूल जाते हैं, कि हम actors, जब हमें किर्दार निभाते है, तो वो किर्दार इक ऐसी चीज होती है, जैसे हम एक दिन उठे सुबे को, हम कपड़े बदल के काम पे गए, वापिस आए, कपड़े बदल के सो गए, नेक्स दिन हमने किर्दार इक ऐसी चीज है, जैसे होता है, जैसे हम कपड़े बदलते हैं, तो just because मैंने एक कर्दार निभाया है, मतलब ये नहीं है के मैं दूसरे कर्दार नहीं निभा सकती हूँ, so yeah, I would love to do web series, provided I get a good opportunity, thank you, yes. Well, हम लोग आज यहां पर आए हैं, योगिश भाई को बढ़ाई देने के लिए, दो चीजों के लिए, एक तो उनके घर में खुशाली रहे, उनका नया घर बना है, और अनुग्रह का आज वर्दे है, तो अनुग्रह को आशिरवात देने आए हम लोग. मैं अनुग्रह को आज बना है, तो मैं क्या का हूँ अपी, बट सही का कि हम लोग योगेश जी के लिए है, उन्हें हमेशा पूरी इंडस्ट्री को सपोर्ट किया, और उसी के लिए मतलब हम सब उसी के लिए यहां पर हैं, और वेरी हापी तो बहुत हैं, और ब्लेस्ट है कि हमारे यहां ऐसी बेटी आई है, जो कि बहुत दबंग है, और हम बहुत खुश है कि हमारे घर में उसने जैनम लिया, मेरे दोनों सुपुत्र, लव और कुश है, और सुनाक्षी है, तो वी अबलेस्ट, हम सामकों लगता है कि बगवान ने हमारे उपर बहुत बड़ी जो कि अबलेस्ट, तो अच्छी बात है, परिवार के लिए बहुत अच्छी बात है, मैं मानता हूँ कि एक भाई के और से भी में देखू आँ और तो गर्व की बात है, यह कभी नहीं सोचना चाहें कि अपने फैमिली में अगर कोई आगे जा रहा है, तो बुरी बात नही यह तो बहुत आगे जा रहा है, पहली बात कि पिछले साल मेरी एक फिल्म आई थी पल्टन, सप्टेंबर में और इस साल भी दूसरी फिल्म में शुरू करूंगा, तो आँ मुर्व करूंगा, तो आइम और यह वोकिं थे थी, थान्किय। श्रुणन जी, श्रुणने वहीड दिए शिष्पकामनाई जी? श्रुुरातरी क लाइ खुब खुबुरादरी के लिए वही अप्रण के सब लुगा कोश्या है हुआ झालोग तंड्रुश्रेग वार्ट I would love to wish Yogis ji और जिए जिए सुटन like a little rock star Happy birthday and Congratulations for his new house I'm really happy to be part of this family from long time because uh He's been there for a long time in my life as from my music albums my movies he's been part, the bright he's been part in my family so that's how today I'm here कि अधे का एफ ग्याज़ आग सारआइह सुप्राइज शप्राइज है? यह किसा प्रड़ेशन है आप एका प्राइज किस अधाप नाभ नाग yeah it's been almost 8 years 8 saal so ऐसले माँ वोई सोचती हो के आज का दिन और उस्ताइम में अपी करीयर स्टाट कर रही थी तो दर्फ रही कुनली से ही तो कदर बढूत तो रही तो दुधा है वही को दो दो में शालेकं, अबला पड़नी सबस्ता है तो दो अप्रम सी हमच्छा भाइ сп श्काइब तो इंगे अग्या सी थै बच्चे सब मेरे को के सन में आये और मेरे लिए बहुत सोगा की बात है इतने मिड़े ओफिसर मेरे आज था था हम भी तो भूछ है कि योगेश भाई ने इतना अच्छा प्रोग्राम रखा है हम हमेशा मिश करते हैं लेकिन अभी टाइम पे आगा अच्छा लग रहा है और बच्चे को हम भूछ देना चाहते हैं अपी सर अपी बड़ भी बॉलना चाहते हैं तो एवर्ड नाइट प्लस पार्टी और सब मेरे को आइडिया मेरे जो लोग आते उससा देते मेरे को जो प्यार देते उससे आता है अभी बोद लिस्ट लेकर मेरे बोद ज़न आगे औ प्राइट अब जाना चाहूंगा ब्राइट अब्रटाइजिंगे मालेक योगिश रखाने के तुक्त लिए तुक्त जनव दिल है क्या तरफ चाहेंगे कब से योगिश भाए को जानते हैं और योगिश भाए को मैं पिछली चार-पात साल से जानता हूँ और बहुत ही महंती कमपणी अगर एड़टाइजिंग में है बंबई में तो योगिश भाई और उनकी ब्राइट एड़टाइजिंग उसको मैं दिल से बधाई देना चाहूँगा और उनके बेटे का जनम दिन है और उनके हाउस्वामिंग पार्टी है उन दोनों के लिए मेरी संस्था मेरी पार्टी के तरफ से बधाई उनको और आगे मैं चाहूँगा कि योगिश भाई और आगे आगे तरकी पे यूही आगे बढ़ते जाए उसके लिए जो सहयोग रगेगा हम मैं पूरी तरीके से उनका एक दोस्त होने के नाते में उनके साथ ख़ड़ा हू मैं मार्च में जा रहा हूं मार्च में वहाँ पर महिला सशक्ति करन पर बहुत बड़ी कॉन्फरेंस है उसके लिए आमत्री थू और तो वही कॉन्फरेंस हम अटेंड करेंगी सबसे बड़ा वीजन यही है कि मानवाधिकार का प्रचार पुरे देश भर में हो और पूरा देश मानवाधिकार को समझे और शिक्षित हो उसके प्रती ताके हर इंसान अपनी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो और उसे अनुभुती हो कि वह किस चीज के लिए प्रचार के लिए और मैं चाहूंगा कि यह दिन दुगनी रात शोगनी तरक्की करें और ब्राइट है तो ब्राइट और भी ब्राइटर ब्राइटर सूते जाए और खूब तरक्की करने पस हमारी दूआ है बहुत-बहुत मुबारक हो मैं बदाई की पी दे देता हो और साथ सफ में हाउस वाविंग की भी हो जाएगी और हम जी ओधार दिल ये गाए तुम जीओ हजारों साल ये हमारी है हार रैल्सीं है राजु, हैपी बढर दी टो यो, हैपी बढर देटु यो, हैपी बढर देटू! एपी बददेटू आनुग्रह, हैपी बढर देटू यो और बहुत बहुत हुआ हो योगेश है लगाने जी को भी वह तना और मुपारुट ह면 Princip avec चाप देता है। पैसे मिल रहे हैं पर फोटो. तेक यी! कम कम में जी! योगेश प्रखानी ची बाइट अडवाट आपर है। कब से जानते हैं योगेश भाइक के बाठ की बार से थाटव का थाएं? योगेशी को जानते वे तो काफी अर्से हो गया, I think five, six years and I'm very happy, अजुनके बेटे का जनम दिन भी है and beautiful, luxurious palace भी आजुनोंने लिया है और ग्रह प्रमेशा, so we're all very happy and बाकी ब्राइट के बारे में तो कुछ बोलने का फाइदा है नि, हर जगे ब्राइट, ब्राइट है एक दम और अगर किसी को ना भी पता हो तो योगेश भाई जरूरी बता दे तूर अभी मेरी मेरी फिल्म जब रिलीज़एगी, तो definitely जो मैं बैड़्िस किया, so definitely Yogesh ji will only be doing everything ते को उम्हारा उन्हारा इस तो लॉटोर में वे सुट केंगि क्वारा उन्हारा इस वे इनेल नितिन मुकेश, करन सिंह रोवर यह के के मैंन, संधीपा धर, पूर्वारा राना, करिष्मा को तक एस लंडन में शुट किया था दो मही ने और बीपाच्वक जो था अभी खतम हुआ है, एडिटिंग चालू है और अब सब एपरिल में आप सबको मैं इंवाइट करूंगी, you know, for the release. Thank you. क्या बोलना है मुझे योगेश भाई को विश्च कर देता हूं जी मैं सिर्फ यह कहूंगा कि जाद दस बज़े रहा है बिग बॉस ने योगेश भाई को कंपेशन रूम में बलाकर उनको उनके नए घर के लिए शुक्ताम नाए दी और उनके बेटे के जनम दिन पर उनके बेटे को शुबाशीश दिया किस तरह की सब्सक्राइब रहता है जो सब्सक्राइब आवा इस तरह को आपको कुछ चुबाश करना पड़ता है? मैं क्योंकि नरेटर वोईस हूं मेरा काम जो है ज्यादा तर पोस्ट प्रोडक्शन में होता है तो उतना मुश्किल नहीं है आसान है दस बारा घंटे सेट पर रहना पड़ता है तो बहुत मुश्किल नहीं और इसके अलावा भी बहुत सारे टीवी शोज अभी आप सूप आसो रियालिटी शोज में मैंने आवाज दी है उसके अदावा टीवी चैनल पर एड़ फिल्म्स में डबिंग मूवी डब्स में गेम अफ त्रोंज एक सीरीज आती है उसको सर डैवास का एक्रेक्टर है वो भी हिंदी में मैंने डब किया हूँ है तो और अब एक्टिंग तो मैं योगेश भाई के बेटे के लिए उनको बहुत सारी मेरी भी बेटी है साड़े तीन साल की तो मैं यह समझ सकता हूँ कि कितना यह खुशी का मौका होता है तो इनको बहुत सारा स्नेहे और बहुत सारा अशरवान है तांक यू सो मच रायbahn थेश्मन सान। मौका है तो स्झे मका मलता है॥ आगे हूँ मैं प्रवान मौकाम का मैं चाप्राणियमार के नहीं कि कि बारेश पर खावान करे दीन अक्तर छेखी हुशी हैूँ हूँdirा एटफित बखेटे दिए अनुग्रहा और जुगर्टिलेशन योगेश भाई भाई लवड़ी बड़ी प्रीड प्रीज प्रीड बखेश भाई प्रोग्रेसिंग एवरी रे तो जब वह प्रोग्रेस करते हैं हम भी प्रोग्रेस करते हैं साथ में थोड़ा सांको भी कुछ मिल जाता है इतने सारी होड़िंग्स है उनकी तो आई विष्टेम अ वेरी वेरी बेस्ट अफ्लाग्ट थैंक यू सबसे पहले हम लोग विष्ट करते हैं अनुग्रे को विशिंग वेरी वेरी हापी बद्य अनुग्रे और योगेश भाई कांगर्चिलेशन फो थे न्यू हाउस आग अंयुग चल्क भूमाहिए अप्केकि अपके साहता हैं, अब और टरखी किश्ये और अपके अपके साहता हैं। अब और तरकी किजे और अजोग और आपके हाँ जिकिले कंगे झालाग्चिले, अब और आपके खार कें डर्या अबर तरह, आगए नगी पीश्ग्स हैं, औ मैं विशिंग अनुम्रेब मनी मनी हब्पी रिदर्स अब देये, हाभी बर्टे और अभी तो आपकी शिर्वात हुए है तो बहुत सारी चीज़ देखना वाकी है विशिंग अल्ड़ बेस्ट पर इस लॉफली वाइफ लाइफ लाइफ एक सब्सक्ताल में जो भी आएफ लॉफली, अजय को अद तो लॉफली यहाए लॉफली बेपरप्स्टायशन में किर तो आपकी रिश्यान चाही को फ्न आपकी कि अमिने की तरवराग जीखिए लॉफली दापकी तरवक्ताशना बगषास को देखना बड़ा है गवस्ताश आपसे रिलिटेड आपना प्रोग्रेस करता है अच्छा लगता है तो बहुत हुशी हुई हमें और पेस्ट अफ लग फॉर न्यूवेंचर अजया है अज़ भी ने बात की बारे के बारे में गिफ क्या क्या है वे इन तो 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 ब्रीफ कर देते हैं अज़ वेला के छिटी मियाते है अच्राइ के अनुगा उन्यूद की ने स्फचल होगा होगा को अग्या को डिए लिए हम लग आप सबस्प्राइश करते हैं हमारी मुझा रिलीज होगा है अब आच्राइचान के अपना डिप्री जिसमें डेप्या हमारे सहाँ वो आना चाहती थी लेकर उनकी तबित खराब करने को जाना पड़ा तो उनकी साइट से भी विश्यस और उसने वीडियो रिकॉर्ड करने भीजा है जहाँ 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 वोल टीम दोसी के साइट एफेक्ट करती है अनुगे को happy birthday even for the flatland जहाँ है जहाँ जहाँ करें विश्यस अगे हैं अटा मैं पर दॉस्यस पारा है ऐा है अए अए बिट विंगे आने चाहिए इसकेम ऑभेशाना आम है दोशी है अजञ झाल का पूर्डे के उची है जब पूर में पूरा जिए अर्थिू है हम्धी अच्छेटी कि विए शोला तुरा है विए अच्छेटी कि विए वर्धी आँ जी आँ प्राइब प्राइब आपे घ्ताइब झाले क्या है। गडरी बारे है। योगिष भाह इस अप्लेश की रचाशंग का लिए ट्राइब ज़ॉट इस मैंसा भंगोडमें धर कितों, का बद्दे है and I wish him lots of luck and happy birthday and lots of luck to Yogesh Laghani also. मिन अब नंदिनी जुमानी है I have been a dancing girl in the film industry like I have been many songs in the films and pop albums with T-series now I've been DJing also last four years और भी ऐसा प्रोफिश का प्राइट के साथ आपका बिलकुल मेरा करियर के शुरुआ थी I am the first girl music video girl जिनका युगेश लगानी जीने अवोटिंग लगाया था so from there I you know और वहादा feeling जब आपने रिखानी प्राइट और अवोटिंग लगाँ लगाँ आपका शिर्फ वन स्टार्स के लगते थे ताम पे लुगेश लगाँ थाल रहाँ जुब लगाँ दाल है he made me a star so I can never forget yogesh laghani for you know his contribution towards my career so way thank you very much प्राइट का हिस्सा हुँ पिछले 15-20 सालों से तो मेरे लिए ये मेरा परिवार है और अनुग्रय मेरे सामने पैदा हुआ और अनुग्रय से पहले जब योगेशी की बर्दे होती थी तब ही मैं आंकर करती थी योगेशी की ब्राइट की कोई पाटी होती थी तबी मैं आप तो ब्राइट रवार्द होते हैं तो बहुत पुराना असोसियेशन है अनुग्रय मेरे बेटे जैसा है और अज इसका बदे सामने बेरी बेरी स्पेशल ऐस्ट से नोट जस दिस आज योगेशी ने अपने नए तो उसके लिये भी यूगेशी को और उनकी पूरी पामली को धेर सारी बठाई है सब्सड़ें अदे़ अचलोगी अब के अधिर्चार भी क्याता बहुत है इस बॉत बॉट पहले? बॉट पहले कई निए पहले में मैं जब मैं मानिक जन नवरातरी आंकर कर रही थी तो योगेश भाई मुझे वहां पर आकर बाकस्टेज बेले थे और उन्होंने मुझे अपना कार्ड लिया था 99-2000, 2000 से 2000, it's 19 years now, so तब से I have been with Bright and I am a Bright girl and I am from Bright family, I can proudly say that, so I am very happy today कि आग मेरे घर का प्रोग्राम हो रहा है Professionally, अभी मुझे doctorate के degree मिली है from United Nations of Organization of Global Peace from America और पर्सो अभी 20th को, I was in Varanasi, जहां पर प्रवासी दिवस सेलिब्रेट हुआ, जहां पर Gopio, जो एक international organization है, उन्होंने confluence and of course, Ministry of India, Government, Central Government of Ministry of India ने मुझे इस साल number one anchor, best anchor of India का किताब दिया है सबसे पहले तो ये तो दो हरी खुशी है एक तो योगेश लखानी साहब के नए घर की house warming party मेरी धेर सारी शुब कामना है, God bless him और दूसरा अनुगरह का birthday, उनके बेटे का मेरी धेर सारी शुब कामना है, best wishes, happy birthday अनुगरह, God bless you और शुब कामना है, दिल से अनुगरह करूंगा कि तरक्षी दिन बे दिन और करते चले जाएं और ब्राइट वीडिया और आगे बढ़ता चला जाएं और हर खेतर में उने काम्यावी मिले, बहुत अच्छा कारे कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं, God bless you अच्छारे के अंदाज में विश्कर देता हूं मेरी शुब कामना है योगेश लखानी जी को God bless you Thank you सभी दर्शकों को शिवरात्री की धेर सारी शुब कामना है, हर हर महादेश जी जी बिलकुल मैं उनके बड़े में आया हूं और पहले तो मैं उनको बहुत बड़े की सुब कामना ही दूँगा, बहुत प्यारे से बहुत क्यूट से बच्छे हैं, फिर मैंने उनका घर भी देखा है और इतना ब्यूटिफुल घर उन्होंने बनाया है, सो सब कुछ अ मैंके जूरी थे हमारे, ये साल हम बहुत ध्वाल करने वाले हैं, इसमें इस बार हम अनूप जी का फ्यूजन शौ करने वाले हैं, और हमारा मोटिव इसमें विए नीज जो किने बिन नेश नर्ने चांस देंगे और एक म्यूजिक शौ करेंगे हां, क्या की वच्छ आनोब पंदरह, सोलह, सतरह तारीक को होने वाला है. Thank you so much. मुझे पता लगा है, आज मैं यहाँ पर हूं अनुग्रा के बर्दे के लिए योगेश जी बहुत ही खास है हमारे हमेशा से फैंदी के बहुत ही क्लोज रहे हैं. तो मुझे बौत फुशी है कि मैं अनुग्रा इतना चोटा सा बेवी है उसके बर्दे के लिए आई हूँ तो I'm very happy to be here अनुग्रा देखकर आई और मैं ने घर देखकर आई और मैंने किचेन और रूम सारे देखे मैं सब पुरा घर कुंके आई और पुराइशन साथ में तो मैं चाहा है उन्होंने का रियाज किया है और काफी छीजे उन्होंने मुझे सिखाई है यह सबको ही पता है जब Big Boss हुआ उसे पहले से मैं जानती हूँ ने जब Big Boss के लिए जब मुझे पूछा गया था जब मुझे कॉल आया था कि मैं Big Boss करूँ ऐसा तो मैंने अनूब जी से पूछा कि बिचितर जोडी हम बना के जाएं और इस तरह से हमने प्लाइन किया जब हम घर के अंदर गए कि हम गुरू शीश्या बनके हम जाएंगे तो मैं तो पहले से ही जानती हूँ ने एक बहुत ही इंट्रिस्टिंग गाना बन रहा है मेरा जो कि मेरा सिंगल होगा और मुझे लगता है वो मार्च या एप्रिल में लांच हो जाना चाहिए तो बहुत ही इंट्रिस्टिंग बहुत ही सेक्सी गारा है तो बहुत लोग यह जानना चाहते है कि जिसलीन अब क्या कर रही है तो मैं अभी सब को बताना चाहती हूँ कि बहुत इंट्रिस्टिंग गाना अब आ रहा है जो एप्रिल मार्च एप्रिल में आ जाना चाहिए अभी अभी आपको पुछ नहीं बताना चाहूंगी सब चीजे ये सब सीक्रेट होती है तो definitely बहुत जल्दी कितना ताम रह गया अभी वागया बस तभी तो एक आप मैंने और रुख जाईए सारी बाते पता चल जाएंगी कुदी आपने यह बहुत अच्छा एडिया दिया है, मैं ज़रूर सोचूंगी इस बारे में जिए बिग बॉस में सबसे बड़ी चीज मैंने यह सीखी है कि हम जब बहुत होते हैं, हम ध्यान नहीं देते बहुत सारी चीजों की जिस तरह की लोग चीजे हमें बोल देते हैं, हम उन्हें इग्नॉर कर देते हैं लेकिन यह सोचते हैं के चलो इसको छोड़ो, इससे मिलना नहीं है दुबारा लेकिन बिग बॉस के घर में मैंने यह चीज सीखी है कि आपको कोई भी कुछ भी कहें, तो आप इग्नॉर ना करें मूतोर जवाब देना बहुत ज़ादा इंपोर्टेंट है और अब मैं यह कर रही हूँ यह बहुती फिजूल की बात है, मैं इसे कोई तबजू नहीं देना चाहती क्योंकि वो मेरे बहुत ही खास दोस्त है और मैं उन्हें साथ-ाठ साल से जानती हूँ तो ऐसी कोई बात नहीं है, हम बहुत अच्छे दोस्त थे और अभी भी है, तो इसमें कोई सचा ही नहीं है देखिए, जनता ने डिसाइड किया कि अगर विनर बनाए और उनको इतने वोट्स अगर मिले है तो मुझे लगता इस तरह से उस पर डिसकास करना और ये भी नहीं कि बिग बॉस कोई पहला सीजन है इसके तो इस बार अगर डिपका बनी है तो ये जनता का डिसिशन था क्लिरली तो इसमें, I don't think इसमें कमेंड करना सही बात होकि जनता की, जनता के, डिसिशन की इंसार्ट करना होगा अपने बोला है यह सब फ्लां था यह सिर्फ एक फ्रांक था कि जब मैं इस टेज पे गई जहां सलमान सर ने अनुप जी से कहा कि कौन आया है आपके साथ तो उन्होंने कहा में शीशिय आई है और मैंने इस टेज़ पे जाकर इस तरह का एक मजाख अनुप जी पे किया था ए मैंने स्टेज पे किया था और मुझे लगा था अनुप जी कहेंगे कि क्या बगवास कर रही हो ऐसा कुछ नहीं है मजाग में यह चीज टालेंगे पर वह हुआ नहीं और कट्टू हम घर के अंदर चले गए और हमें नहीं पता था कि यूनों बाहर कैसे दिखाया जाता है क्या होता है हमें नहीं समझ में आता तो बस वहीं फिर बहार आके जब देखा दो इतना बड़ा इशु बन गया इस बात का तो वह एक प्रैंक था और बस और उस पर क्या को हूं मैं क्या होई कि यूज बाहर ने है कोई भी बहार देखाय आसे मतला पाटी नहीं कर रहा है कि नहीं को आण में किस ने कादिया हम नहीं नहीं बाकियों का पता नहीं लेकिन श्रीशांद, श्रिवाशीश, मेगा, मैं हम सब दबा के पाटी गर रहे हैं और ऐसी कोई बात नहीं देखिए सब का स्केडियूर बहुत जादा बिजी है विकर घर के बहार हम काफी ताइम रहकर आए हैं घर के अंदर मैं तीन महने रही हूं और श्रिवाशीश पहले एकल मैंने पहले लेकिन श्री भी साड़े तीन मैंने पूरी जोर्नी करके आए हैं तो थोड़ा टाइम अपने फैमिली के साथ भी स्पेंड करना होता है बाकी रहा हैं काम में होता है फिर इंटिव्यूस और बहुत सारी चीजे होती है तो आवी मेक शॉर कि जितना टाइम मिल स गई थी मैंने पिछले सीजन जो देखे थे उनमें मैंने यह देखा था कि बहुत मस्ती हो रही है और शिल्पा जी जैसे नोग जोग करना विकास जी को छेड ना छेड चाड हो रहा है जैसे दीपक हो गए सुर्भी हो गए जिस तरह की लडाईया घर में ओड़ी थी रोहि बिएफ किया यह सीजन में अग्रेशन लेवल इतना जादा रहा है कि कोई मस्ती है और का कुछ लोगों को एंटर्टेंब्मेंट देखने का मौका ही नहीं विला तो जब मैं अगर मैं शो को देख रही हूं तो मैं देखना चाहूंगी कि कैसे शिल्पा जी और विकास जी म सबसे बड़ी प्रॉब्लम रही है इस सीजन की कि मस्ती मजाग हुआ नहीं सिर्फ लड़ाई लड़ाई ही हो रही है बस अगर अगर अब कर दो दो जो जी जादी कि अपर देखने का रहा है और पर लड़का तो ढूलो मेरे लिए मुझे बहुत ही केरिंग बहुत ही प्यारा जो मेरा ध्यान दे सके मुझे इस तरह की लड़के बसंद है तो बालेंटाइन्स जी आ रहा है और मैं सोच रही हूं एक स्वायमबर कर लेती हूं और ज्यादा डेमांद नहीं है मेरे कोई लड़का अगर कोई रोज एंड राखी सावन वाला वो एक शो था मुझे नहीं पता वो कैसा हुआ करता था लेकिन ये आप लोगों के सामने ही होगा कोई टेलिविजिन पे नहीं होगा मीडिया के साथ होगा या मेरे घार पे होगा तो एक बात सिंपल सा स्वयमबर मैं सोच रही हूं ऐसे ही फान में अज़े अग रेसे में थूख क्या है तो भुण प्लानिंग चब साह कर रही है तो एक सिंगल तो मैं ने फ्लान कर लिया है हमें एक मूभी भी ब्लान कर रहे है वहत सारे ओफ्स ही है तो अब कोई भी अच्छी चीज अगर करनी हैं तो थोड़ा सा खूल इंड मोगी किया किया नहीं घुख रहा है अट कि मैकन झालाओ करोंगी कि यह दोथ जल्दी कुछ होगा ही हर पियाो हो छल के यहाँ? हर शिंड थिया हा यहाल मुझे शिवरातरी की बहुत बहुत शुक्षाबनाए और सब लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टंन इंपन्टे Sweet. त्हुम्स सुख्याय ऊप्षोफर्णाज। किस के लिए बदे के लिए खास प्लानिंग कुछ भी नहीं है और वो हमेशा से फैमिली फ्रेंड रहे हैं तो कोई प्लानिंग नहीं है लेकिन यहां आपकर बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत सारा प्यार दे के जाएंगे अब इस पारे में परेंगे इस अच्छा यहां वो सामने आ चुकी है नहीं बहुत कंफियूस था पहले नहीं पहले बताया के इसा जटका दिया था मुझे नहीं पूरे देश को जटका देश जटका देशा लेकिन अभी आने के बाद सारा बात क्लियर हो गई है सब नॉर्मल है यह कहना चाहते हूं कि जितने लोगों ने मुझे देखा है जिस तरह का मेरा बहेवियर रहा है हमेशा से ऐसा बच्पना मस्ती मजाग अलहड़पन रहा ही और मेरे पैरिंस यह जानते हैं तो अगर मैं अश्यक्ट अश्ड़ि आपमे अचाहते ही मझें तो अच्छाहत्पट नहीं है अच्छाहत जरुप अच्छाहत साथ पार यह जासली आप्य यह जोगोड़ यह जणी हाँ ने अश्ट गणीका है अश्ट जट्मल्हात है खंट जली लंग यह जोड़पोश्ट वाह सहाथ एक प्ष्पार एड़ी टीव स्रीयल बार्पी बुप वेड़ना थे आए है अई है है आई है आई है आगार्ण है अई है इस एड़ी आगी तर सर आप रोत कुछाने का में यह दर्यू में है अजया है साकनी दिस कि एड़ी है मुझा कियाना जाएंगा बड़े यह जाएंगी और क्या? प्रियो डाइव शॉज्टे फ्रहने चाहेंगे पूला लाइप नूर्च को क्या? यह जाने पिएरॉ आप साल ही यह से बड़े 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 करकरें यह भाबा बर्दे हैं आपा का बद्दे जिंका में बड़ी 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 बाड़ी सोती रहे हमें बुलाते रहें ि ह differ इस अपरोड़ी केसा करें का रहा है मतलब इससे अच्छा कॉलाबरेशन हो इनी सकता है मतलब कोलाबरेट करते ही आपका नाम जो इस इतारों में करीब पहुंच गया बड़े-बड़े बैनर्स और होडिंग और उससे जादा मुझे खुशी इस बात कि इनके जिंदगी में सब बहुत ही सलीखे से हुआ है और यहापी बदे मना रहे हैं अपने एक ही बच्चा है ना आप एक ही बाबा है इनके कई बाबा हो और यह फैमिली प्लानिंग के सारे नियम को तोड़ते वे हर साल छे साथ बच्चों के जो हैपी बदे करें राइट अब अब जिस तरह से आप तरह आप यहाप उस मकाम पर पहुंच गए कि यहाँ छे साथ बच्चे होनी चाहिए आप यह कौन कह रहा है इनके साथ पूरा इनके बगर रही नहीं ने एक मिरे पहली फिल्म से वहारी पॉस्ट्र लगा है और यह बहुत सारी फिल्में की इनसे इसकिप चाहिए हमारे साथ सो मैं इनको थांक्यू बोला चाहता हूं कि आपने पूरा बंबारी दिली में मुझे फेमिस करते हूं जी सर अभी वो अभी बहुत जल्दी अस फिम के बारे में बात कर निकले जाओ झाओ पर जैसी को अफिशल लांसमें होगी सबसे पहले ने आप सबसे इनके नेक्स बाबा की नेक्स बोड़ देखें चलों इसा पाते हो आई जाया जाए ठाट एक तीज़ पर जाने के लिए झाल